डॉक्टर कुछ ये मेरा थोड़ा मॉम स्पेशल क्वेश्चन रहता है।
हम्म हम्म
इन जनरल आई फ्लू पे तो हमने बात की, लेकिन आंखों की सेहत को लेकर मम्मियों की चिंता वैसे काफ़ी ज़्यादा होती है क्योंकि अब बच्चों का screentime वगैरह भी सब बहुत बढ़ गया है।
हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल। और चिंता होनी भी चाहिए।
हाँ <laughs> तो हम लोगों को हम अपनी डाइट में ऐसे क्या बदलाव कर सकते हैं जो कि हमारी आंखों की सेहत के लिए अच्छे हो?
देखिए, डाइट में बहुत ज़्यादा बदलाव करने की ज़रूरत नहीं है अनलेस आप हेल्दी डाइट नहीं ले रहे हैं तो। हेल्दी डाइट में इंक्लूड होता है रोज़ाना एक ग्रीन वेजिटेबल होनी चाहिए, एक हरी सब्ज़ी घर में बननी चाहिए और सब लोगों को खानी है वो।
ओके।
एक या दो कोई फ्रूट होना चाहिए, एक या दो कोई मिल्क प्रोडक्ट होना चाहिए। बहुत ज़्यादा जंक फूड नहीं खाना है क्योंकि जंक फूड से बच्चे कैलोरीज ले लेते हैं, बाद में हेल्दी फूड नहीं खाते हैं, ठीक है।
ओके।
और diet specially vitamin A rich diet उन लोगों के लिए हम रिकमेंड करते हैं जिनको आई में कुछ विटामिन ए डेफिशिएंसी के सिम्टम्स होते हैं, उनको हम डाइट भी रिकमेंड करते हैं और मेडिकेशन भी देते हैं। तो आपको स्पेशली बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस एक हेल्दी डाइट लेनी है आपको।
ठीक है। पॉडकास्ट को अंत की तरफ ले जाते हुए हमारा आखिरी सवाल, अ, कुछ ऐसे बोनस टिप्स जो कि हमें eye care के लिए, ख़ास तौर से जब मौसम अभी बदल रहा है, बारिश की तरफ हम लोग जा रहे हैं, शुरुआत हो ही गई है, अ, बिल्कुल मानसून की, अ, क्या-क्या, अ, आई टिप्स हो सकते हैं जो कि हम अपने थोड़ा आँखों के ध्यान के लिए रखें?
हम्म, हम्म। सबसे इम्पोर्टेंट, मैंने कई बार इस पॉडकास्ट में बोला, आपको अपनी eyes को टच नहीं करना है, ठीक है।
न, बिल्कुल।
eyes को बार बार वॉश नहीं करना है आपको।
हम्म।
आपको आई के आसपास कोई भी कॉस्मेटिक काजल अवॉइड करना है अनलेस बहुत ज़्यादा नेसेसरी नहीं है तो, ठीक है। रबिंग बिल्कुल नहीं करनी है eyes की आपको। और इसके अलावा मैं एक दो टिप और देना चाहूँगा जो कि आपने नहीं पूछा, जैसे कि हमें रूटीन टेस्ट कराते रहना चाहिए बच्चों का।
हम्म, अच्छा।
हम्म, जब बच्चा छोटा है वो आपको एक्सप्रेस नहीं कर सकता कि उसको ब्लर दिख रहा है, तो उसका चश्मे का नंबर बढ़ता जाता है, उसको ब्लरिंग होती जाती है और हम टाइम पर चश्मा नहीं दें तो उनको लेज़ी आई डेवलप हो जाती है, जिसको कि एक सर्टेन एज के बाद करेक्ट करना मुश्किल हो जाता है और बच्चे का विजन हमेशा के लिए कम रह जाता है, जो कि बाद में आगे चल के गवर्नमेंट जॉब में इनएलिजिबल हो जाता है बच्चा।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
तो आपको रूटीन आई टेस्ट कराना है एवरी ईयर। आपको यदि कोई प्रॉब्लम नहीं है तो एक बार साल में अपने आई डॉक्टर से ज़रूर मिलना है।
ठीक है।
यदि किसी को डायबिटीज़ है, यदि पहली बार डायग्नोज हुई है डायबिटीज़, तो सबसे पहले आपको आई डॉक्टर से मिलना है, क्योंकि आई रिलेटेड डायबिटीज़ की वजह से आई रिलेटेड कई सारी कॉम्प्लिकेशन होती हैं जिससे कि आगे चल के विजन लॉस हो सकता है।
हम्म, तो मतलब ये तो लेज़ी eyes और डायबिटीज़ वाला जो आपने बताया, इस पे तो हम अल-, अलग-अलग मतलब और एपिसोड्स बना सकते हैं।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेटली काफ़ी लंबे टॉपिक्स हैं।
जी। जी।
एक और चीज़ बताना चाहूँगा, आजकल जैसे कि हमारी न्यूक्लियर फैमिली है, हम पेरेंट्स होके अपने बच्चे पे ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर पाते, हम दोनों वर्किंग हैं, तो हम क्या करते हैं, बच्चे को टीवी चला के छोड़ देते हैं या मोबाइल दे के छोड़ देते हैं।
हम्म। हम्म।
ये सबसे गलत प्रैक्टिस है।
आपका बच्चा दो साल से छोटा है तो उसका screentime ज़ीरो होना चाहिए, zero. Two to five years का है मैक्सिमम वन आवर, वो भी एजुकेशनल वीडियोस, एजुकेशनल कंटेंट होना चाहिए, ठीक है।
ओके।
तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको अपने बच्चे को अननेसेसरी मोबाइल बिल्कुल नहीं देना।